Hello everyone, welcome back to ssc mathon और RRB NTPC group D के लिए ये previous year boat and stream का क्वेश्चन। ये क्या है, Ssc CHSL DO 2011 का question. A person can row 7.5 kilometre an hour in still water, मतलब एक, एक व्यक्ति का स्पीड क्या है, साढ़े सात किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, साढ़े सात किलोमीटर पर आवर, मतलब कितना होता है सर, सात दो चौदह एकम पंद्रह बटा दो किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। हम लोग थोड़ा थोड़ा करके सीखेंगे, ऐसे सीख जाएंगे कि ये मैथ ये टाइप का अगर आ गया इस हमारे एनटीपीसी या फिर ग्रुप डी में, तो हम लोग वहाँ पे करके ज़रूर आएंगे, छोड़ना नहीं है, ठीक है। He finds that it takes him twice as long as to row up as to row down in the river. मतलब अगर हम लोग ये बोट का पर्सन का स्पीड है और हम लोग अगर रिवर का स्पीड हम लोग या फिर स्ट्रीम का स्पीड बोल सकते हो, अगर हम लोग स्ट्रीम का स्पीड वाई पकड़ ले, ठीक है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि जाने में उनको कहाँ अपस्ट्रीम में जितना टाइम लगता है डाउन स्ट्रीम से दुगना लगता है। तो सर अपस्ट्रीम स्पीड क्या बोला गया है, नहीं, यहाँ पे दिया हुआ देखो, he finds that it takes him twice as long as to row up, मतलब कोई भी डिस्टेंस, तो डी बटा डी बटा, uh, कौन सा हो जाएगा, अपस्ट्रीम में कर लेते हैं sir x minus y, x boat का स्पीड यहाँ पे पंद्रह बटा दो अभी नहीं लिखते हैं, इक्वल्स टू डी बटा एक्स प्लस वाई, कौन सा वाला दुगना होगा, ये वैल्यू के, ये वैल्यू नीचे से छोटा है, तो देखो नीचे छोटा होगा तो डी को डिवाइड करेंगे तो बड़ा आ जाएगा वैल्यू, तो ये दुगना होगा, ये टू टाइम्स ऑफ इसका डाउन स्ट्रीम स्पीड का है, ठीक है। देखो लिखा हुआ है takes him twice as long as to row up, मतलब अप में जाने में जितना टाइम लगता है वो डाउन में जाने से ट्वाइस टाइम्स है, मतलब टू टाइम्स है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, डी डी काट दो, तो यहाँ से हो जाएगा two x minus two y equals to x plus y. यहाँ से क्या रिलेशन मिल जा रहा है हमें, ये थ्री वाई बरोबर एक्स आ जा रहा है, तो इसको थ्री से गुना करो तो पंद्रह तीन सर, सॉरी इसको तीन से डिवाइड करो तो एक रिवर का स्पीड क्या हो जाएगा या फिर स्ट्रीम का स्पीड वाई बराबर एक्स बटा थ्री, मतलब पंद्रह बटा दो डिवाइडेड बाई थ्री, मतलब नीचे तीन से गुना तीन पाँच पंद्रह, तो दो पाँच बटा दो मतलब सर टू एंड हाफ किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है सर। आशा करते हैं आपको समझ में आ गया। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.